Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं कार्डियो यानी हृदय और फेफड़ों की सहन क्षमता के बारे में बता रही हूँ और इसके अंतर्गत जितने भी टॉपिक्स आते हैं उन सबको क्लियर कर दूंगी। आज आपके अंदर कोई भी डाउट नहीं रहेगा कि Cardiovascular Endurance Test के अंतर्गत कौन-कौन सी क्रियाएं आती हैं। एंड दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, चाहे वह TGT, PGT, KVS, NVS, LT, कोई भी एग्जाम्स हो, उसकी सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सीरीज लगवाए जा रहे हैं, उस सीरीज को प्रैक्टिस करना आप न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं आज के टॉपिक Cardiovascular Endurance Test के बारे में। दोस्तों, Cardiovascular Endurance Test होता क्या है? कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस यानी यह हृदय व फेफड़ों की वह क्षमता होती है जो किसी क्रिया को लंबे समय तक थकान की स्थिति में भी अपना सामंजस्य स्थापित कर लेते हैं। ध्यानपूर्वक शब्दों पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, क्या कह रहा है? हृदय व फेफड़ों की वह क्षमता जो किसी क्रिया को लंबे समय तक थकान की स्थिति में भी अपना सामंजस्य स्थापित कर लेता है। यानी कि जो भी क्रियाएं लंबे समय तक थकान की स्थिति में की जाती हैं और उसमें भी हृदय और फेफड़ों की क्षमता ऐसा बना रहे जो इन सब क्रियाओं में सामंजस्य स्थापित कर ले, तो यानी कहने का तात्पर्य है कि लंबे समय की जो भी क्रियाएं होंगी उसमें कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस मापने के लिए वो क्रियाएं की जाएंगी। अब बात करते हैं दोस्तों, इसके अंतर्गत कौन-कौन सी क्रियाएं आती हैं Cardiovascular Endurance Test के अंतर्गत। तो दोस्तों, इसके अंतर्गत जैसा कि आप समझ लिए कि लंबे समय तक थकान की स्थिति में जो क्रिया होती है, यानी लंबे समय की जो क्रियाएं होती हैं उसमें हृदय और फेफड़े की सामंजस्य क्षमता जिसमें बनी रहती है, वही क्रियाएं Cardiovascular Endurance Test के अंतर्गत आता है। तो इसके अंतर्गत डेढ़ मील रन वॉक टेस्ट, 600 yard run walk test, 9 minutes run walk test या 1 मील रन वॉक टेस्ट या 15 minutes run walk and 1 mile run walk ये चारों दोस्तों ऑफर्ड के अंतर्गत प्यूल हंसीकर तथा गाय जी रिफ ने 1976 में सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मापने के लिए बनाया था। एंड दोस्तों अन्य कौन कौन सी क्रियाएं आती हैं इसमें? 12 मिनट्स रन वॉक। इस 12 मिनट्स रन वॉक को दोस्तों 1970 में किनिथ एच कूपर ने बनाया था सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मापने के लिए। दोस्तों चाहे इसको कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस बोलिए चाहे सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस बोलिए, दोनों एक ही है। तो 12 मिनट्स कई बार पूछा जाता है दोस्तों कि 12 मिनट्स रन वॉक को किसने बनाया, तो कूपर ने बनाया। कब बनाया? 1970 में बनाया। क्या मापता है? कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस या सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मापता है। एंड दोस्तों कूपर ने दो और टेस्ट बनाया था, 12 मिनट्स स्विमिंग एंड 12 मिनट साइकिलिंग इस एंड जॉगिंग। इन तीनों को कूपर ने 1982 में किनिथ एच कूपर ने सब मैक्सिमल एरोबिक क्षमता को मापने के लिए बनाया था। ठीक है, 12 minute swimming, 12 minute cycling and jogging को 1982 में कूपर ने सब मैक्सिमल एरोबिक क्षमता को मापने के लिए बनाया था। ठीक है, यानी कि यही कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस टेस्ट, ये नहीं दिया रहेगा तो सब मैक्सिमल एरोबिक क्षमता यहाँ पे सही रहेगा। एंड दोस्तों इसके अंतर्गत और कौन कौन सी क्रियाएं आती हैं? इसमें आता है cross boys step test and multi stage shuttle run, जो सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस के साथ एजिलिटी भी मापता है। ठीक है, ये कई बार पूछा है, मल्टी स्टेज शटल रन क्या मापता है? सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस के साथ साथ एजिलिटी भी मापता है। एंड पेसर 20 मिनट शटल रन, ये भी सर्कुलेटरी रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस मापता है। एंड दोस्तों स्ट्रेंड रीमिंग सब मैक्सिमल एरोबिक टेस्टिंग उन्नीस सौ चौवन में बनाया गया। यूज ऑफ स्टेपिंग एक्सरसाइज ये होता है। एंड दोस्तों इसमें walk, walking, running, swimming, aerobic testing भी आता है। एंड दोस्तों इसके अंतर्गत Harvard step test जो कई बार हमेशा पूछा जाता है, आता है, इसको ल्यूसिन ब्रोहा ने उन्नीस सौ तिरालीस में हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका में के स्टूडेंट्स पर सबसे पहले प्रयोग किया था और इसको कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस मापने के लिए बनाया था। दोस्तों, इसके बारे में Harvard step test के बारे में नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में बताऊंगी। इसमें बस इतना जान लीजिए कि Harvard step test एक बेंच होता है, कम से कम उस बेंच या उस बॉक्स की लंबाई पुरुषों के लिए 20 इंच, महिलाओं के लिए 17 इंच, पुरुषों के लिए 20 इंच यानी 50 सेंटीमीटर, महिला के लिए 17 इंच यानी 45 सेंटीमीटर होता है। इस प्रकार उस बॉक्स पर 5 मिनट तक अप अप डाउन डाउन यानी अप डाउन किया जाता है। उसके बाद 1 मिनट तक, 5 मिनट करने के बाद 1 मिनट रेस्ट किया जाता है, क्षतिपूर्ति किया जाता है। उसके बाद 1 मिनट की क्षतिपूर्ति के बाद 30 सेकेंड पल्स काउंट किया जाता है, फिर 30 सेकेंड रेस्ट दिया जाता है, फिर 30 सेकेंड पल्स काउंट किया जाता है, फिर 30 सेकेंड रेस्ट किया जाता है। इसी तरह पल्स काउंट किया जाता है। उसके बाद फिजिकल फिटनेस इंडेक्स सूत्र की गणना की जाती है, जिससे कर्ता का कार्डियो रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस मापा जाता है। इसके लिए सूत्र होता है फिजिकल फिटनेस इंडेक्स का duration of exercise in seconds गुणे सौ upon sum of pulse counts during recovery गुणे दो। एंड दोस्तों, इसके बारे में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में cardiovascular Harvard step test के बारे में डिटेल में बताऊंगी। एंड दोस्तों, और क्या मापता है कार्डियो रिस्पिरेटरी एंड्योरेंस? नेक्स्ट है Tuttlepulseratiotest. Tuttlepulseratiotest को भी कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस मापने के लिए 1930 में यूएसए की लोवा यूनिवर्सिटी में W W Tuttle and R C Wilkins द्वारा बनाया गया था। दोस्तों, इसमें भी एक ऊंची बेंच का इस्तेमाल किया जाता है। वो बेंच का ऊंचाई होता है 13 इंच। आप इसको ध्यान में रखिएगा विशेष रूप से, क्योंकि बहुत बार पूछता है Harvard step test में बेंच की ऊंचाई कितनी होती है, तो 20 इंच, और Tuttlepulseratiotest में बेंच की ऊंचाई कितनी होती है, तो 13 इंच। आपको ये ध्यान में रखना होगा। इसमें क्या किया जाता है दोस्तों कि जब आराम की स्थिति में 1 मिनट का हृदय गति माप लेते हैं, फिर वह 1 मिनट तक बेंच की मदद से सिट अप और सिट डाउन करता है, अभ्यास करता है उस बेंच पर 1 मिनट। 1 मिनट आराम के समय हृदय गति माप लिया गया, 1 मिनट फिर वो अभ्यास किया उस बेंच पर। उसके 1 मिनट के अभ्यास के तुरंत बाद रिकवरी काल में 2 मिनट का हृदय गति मापा जाता है।
दोस्तों cardiovascular endurance Tuttlepulseratiotest ज्ञात करने के लिए कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस बराबर दो minute pulse at recovery upon one minute pulse at rest, ये सूत्र होता है। यानी दो मिनट आराम के समय रिकवरी के एक मिनट अभ्यास करने के बाद दो, जो दो मिनट तुरंत बाद अभ्यास के तुरंत बाद दो मिनट पल्स काउंट किया जाता है, तो दो minute pulse at recovery upon one minute pulse at rest, यानी अभ्यास के पहले जो वन मिनट रेस्ट के समय पल्स काउंट किया जाता है वो ये होता है Tuttlepulseratiotest, जो कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस मापने के लिए बनाया गया था। एंड दोस्तों नेक्स्ट आता है कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस में VO2 max gas analyser. VO2 max क्या होता है दोस्तों? यह अधिकतम ऑक्सीजन को ग्रहण करने की क्षमता होता है। तो ये भी क्या मापता है? कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस। एंड दोस्तों एक व्यक्ति की अभ्यास के दौरान जब अधिकतम हृदय दर हो जाता है, जब अभ्यास करते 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 आप एकदम थक जाते हैं, उस समय हृदय हार्ट रेट आपका एकदम हाई हो जाता है, 180 तक पहुंच जाता है। यानी कि एक व्यक्ति की अभ्यास के दौरान जब अधिकतम हृदय दर हो जाता है तो उस दौरान एक मिनट में जितनी ऑक्सीजन ग्रहित की जाती है उसे हम उसका vo2 max कहते हैं। इसके लिए अधिकतम हृदय गति मापने के लिए बाइसिकल इर्गोमीटर एंड ट्रेडमिल का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों आज बस इतना ही। कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस टेस्ट के अंतर्गत जितनी भी क्रियाएं आती हैं मुख्य मुख्य उसके बारे में मैं इसमें बताई हूँ। एंड दोस्तों इसमें से Harvard step test and Tuttlepulseratiotest and VO2 max, इन तीनों के बारे में नेक्स्ट वीडियो में अलग-अलग करके डिटेल में बताऊंगी। एंड दोस्तों जितना आपके एग्जाम्स में आता है उस पॉइंट को मैं इसी वीडियो में बता दी हूँ, इससे बाहर कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस टेस्ट से नहीं पूछेगा। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों। एंड ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस पे वीडियो बनाती रहूँ। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे नेक्स्ट टाइम जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।